कि नमस्कार मैं मनोज कुमार निगम एक बार फिर सभी दर्शकों को शुरुताओं को में बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने मेरे पहले वीडियो पे अच्छे कमेंटस वह अच्छे लाइक्स वह अच्छे व्यूस दिए जिससे एक व्यक्ती का प्रो क्षान होता है और वो मोटिवेट होता है आगे के लिए और अच्छे वीडियोज बनाने के लिए तो एक बार फिर मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं कुछ ज्वलंत मुद्दे हैं ज्वलंत विशय हैं जिनसे आज पूरा देश दो चार हो रहा है बात हम शुरू करते हैं कुछ 5-6 साल 7 साल पीछे जा करके वैसे तो हम बात शुरू कर सकते हैं आज से 70-72 साल पीछे जाके भी लेकिन उतना पीछे जाने की आवश्यक्ता इसलिए नहीं है कि 70-72 साल पहले 73 साल पहले जब देश आजाद हुआ था उस समय की परिस्थितितिया और आज 6-7 साल पहले की परिस्थितियों में जमीन और आस्मान का फरक है उस समय देश की इस्थिति उतनी मजबूत नहीं थी या नहीं हुआ करती थी जितनी आज मजबूत इस्थिति में देश है यानि 6-7 साल पहले यानि हम बात कर रहे हैं 2014 के बाद की और वो इस स्वज़े से कर रहे हैं क्योंकि 2014 से पहले इस देश में एक पार्टी थी जिसकी 10 वर्षों तक सरकार रही थी और उस समय पर भी बहुत सारे नियम कानून बने थे अध्यादेश बने थे बहुत सारी विचारों को लागू किया था कानून के तौर पे अध्यादेश के तौर पे लेकिन और जैसा की 2014 के एलेक्शन के टाइम पे कैमपैनिंग में ये सारी बाते कही रही थी कि बहुत सारे घोटा ले हुए बहुत सारे गबन हुए बहुत सारे लोग उसमें लिप्त थे यानि जो पिछली सरकारें थी वो उसमें लिप्त थी तो सबसे पहला प्रश्ण आज की तारीक में यही है कि अगर 2014 से पहले सरकारें लिप्त थी लोगों ने गवन किये थे घोटाले किये थे तो उनकी जांच रिपोर्टों का आज तक हुआ क्या कुछ नहीं कुछ नहीं हुआ कोई भी व्यक्ति जेल के अंदर नहीं है सब जेल के बाहर हैं बरी होके गूम रहे हैं यह जमानत पे घूम रहे हैं या कुछ भी इस्थथी ओ लेकिन अगर वह गोटाले हुए थे तो वो सिद्द क्यों नहीं किये गए और अगर सिद्द कर देते तो शायदो लोग जमानत पे या रिहां के बाहर नहाते तो ये तो एक आवश्यक्ता है इस देश की कि कोई भी व्यक्ति गबन करे गोटाला करे तो उसको पकड़ो और जेल के अंदर सलाखों के पीशे डाल दो अब हम बात करते हैं 2014 के बाद का सबसे बड़ा यानि की इस देश के का सबसे बड़ा जो खतरनाक निरने था वो निरने था नोट बंदी का बगैर सोचे समझे नोट बंदी को लागू करना यह अपने आप में एक बहुत खतरनाक कदम था और जो जो दलीलें इस बात इस नोट बंदी को ले करके दी गई थी उन में से कुछ भी हासिल नहीं हुआ हासिल इसलिए नहीं हुआ कि देश में कहा गया था कि काला धन की वापसी आएगी वापसी नहीं हुई काला धन मिला ही नहीं रिजर्ब बैंक ऑफ इंडिया के हिसाब से 99.3% पैसा जो बजार में प्रचलन में पुराना वाला था वो पूरा आ गया जब पूरा पैसा आ गया तो इसका मतलब की काला धन तो था ही नहीं कहा गया कि आतंगवाद को समाप्त कर दिया जाएगा आतंगवाद खतम हो जाएगा या उस पर अंकुष लग जाएगा वो भी नहीं हुआ देश में एक असमंजस की इस्थिती खड़ी कर दी गई बेरोजगारी की इस्थिती पैदा कर दी गई जिससे आज तक यानि 2016 नवंबर में जब ये नोड़ बंदी लागू करी गई थी तब से ले करके आज चार साल हो चुके है इन चार सालों में देश उस नोड़ बंदी की मार से उबर के बाहर नहीं आ पाया है उसके बाद में लागू किया गया जी एस्थि जी एस्थि की भी जो जो जटिलताएं थी उनके ओपर पहले विचार विमर्श नहीं किया गया उसको लागू करने के पहले और अंतत्तो गत्वा वो जी एस्थि जो था वो गले का फं सबसे बड़ी बेरोजगारी से सबसे बड़े अनिम्प्लाइमेंट से सबसे बड़ी मंदी से गुजर रहा है उसके बाद में अगला चरण आता है रोजगारत का नौजवानों के भविश्य का इस विशे में भी हमारे देश के माननी प्रधानमंत्री श्री नरेंद मोधी जी ने ये कहा कि पकोडे तलना भी एक रोजगार है यानि जो माँ बाप अपने बच्चों को अपना खून पसीना एक करके मिडल क्लास की मैं बात कर रहा हूँ कि उनको पढ़ा लिखा करके काबिल बनाता है कि उसको रोजगार मिले उसको रोजगार मोहिया हो तो वो उसके लिए हमारे प्रधानमंत्री जी ने इतना अच्छा मार्क दर्शन किया कि तुम कोई भी अच्छी पढ़ाई करने के बाद में पकोड़े तलने की दुकान खोल लो तो तुम्हारा स्वरोजगार हो जाएगा आज में निरभर भारत बन जाएगा बहुत अच्छी बात है साथ अब उसके बाद में नंबर लगता है साथ कोरोना का कोरोना का नंबर लगा कोरोना के नंबर में भी बतल आप ये देखे कि जो इस्थिती थी 25 मार्च को 22 मार्च को एक जनता करफ्यू लगाया गया जन्ता कर्फियू लगाने के बाद में 25 मार्च से ये अगोशित लॉक डाउन एकदम से पूरे देश के उपर थोप दिया गया जबकि 16-17 मार्च में ये चीज इसपश्ट हो चुकी थे कि कोरोना ने दस्तक दे दी है तो सरकार चाहती तो कम से कम एक हफ़ते का टाइम दे के एक सफ़ता का समय दे करके कि जो जहां भी है अपने अपने गंतव इस्तान पे आप पहुंच जाएए अपने घरों पे पहुंच जाएए जो भी है सरकार महीने दो महीने के जरुरूरत के हिसाब से फुल टोटल लगाएगी और उसकी वज़े से किसी को असाहूलियत ना हो उसकी जिंदगी में कोई कश्ट या परशानी नहीं आए लेकिन इस विशे में भी कुछ नहीं सोचा गया इस विशे में भी बस यहीं तै किया और लॉकडाउन लगा दिया उस लॉकडाउन को लगाने की वज़े से हमारे पूरे देश में प्रवासी मजदूरों प्रवासी कामगारों सब की जिंदगी को नरग बना के रख दिया और देश में किसी भी प्रकार की किसी भी तरीके की ये सहुलियत नहीं दी गई कि अगर एकदम से लॉकडाउन लगाये गया था तो उस लॉकडाउन में कम से कम उन प्रवासी भारतियों प्रवासी भारतियों का या प्रवासी कामगारों का मजदूरों का सब का जो अपने घरों से हजार हजार दूदो हजार किलोमिटर दूर जाके रोजगार की तलाश में अपने जीवन यापन कर रहे थे उनके बारे में बिलकुल कुछ भी नहीं सोचा गया उनको बस छोड़ दिया गया कि अब अपने आप अपना इंतिजाम कर लो और जैसे मरजियाय चले जाओ तो हमने पूरे देश ने यह उस दोरान की बड़ी वीभत्स पिक्चरें वीभत्स द्रश देखे हैं जिनमें बहुत बुरी इस्थिती में व्यक्ति पैदल चलने को पांच-पांस सो हजार हजार किलोमेटर मजबूर हो गया लेकिन इस देश की सरकार के उपर जू तक नही नहीं रहेंगी आज की तारीक में जो सबसे बड़ा जुलंत मुद्दा है जुलंत विशे हैं वो है यह किसान कानून बिल क्या इस किसान कानून बिल को बनाने के पहले जिस कानून में या जिस बिल को इनों ने अपने हिसाब से अपनी सहुलियत से लोकसवा और राजसवा दोनों में पारित कर दिया उसको कानून में बदल दिया कि इस देश की सरकारों ने सरकार ने या सरकार के नुमाइंदों ने ये सरकार के जतने भी मंतरी परिश्ब के सदस हैं उन लोगों ने एक बार भी सोचा था कि इस कानून को बनाँने के पहले किसानों से उनकी राय पूची जाया किसानों से उनका मंतब भी पूचा जाया किसानों से उस विशय पे जिसको विशय को हम कानून के तौर पे अध्यादेश के तौर पे लागू करने जा रहे हैं उसके विशय में हम अपने कामगारों से किसानों से बात करें लेकिन नहीं सा इस बार भी वही हुआ जैसा सबसे पहली बार हुआ था नोड़ बंदी के टाइम पे लाइन में लगे लोग इस देश में कितने सैक्लों की तादात में मर गए भूपयास से अपने नोड़ बदलवाने के नाम पे मार खाके या भूख की वज़े से या भीमारी की वज़े से लाइन में लगके मर गए इस देश की सरकार बहुत खुश थी इस बात से उसी तरहीं से जीएस्टी लागू किया गया उसमें भी बहुत सारे अंगेनत अमिटमेंट कर दिये जए जब इतने अमिटमेंट करने ही थे तो उसको पहले विचार विमर्ष में लाते पहले ही उस परचेंड डवलपमेंट का काम तो लाइफ लॉंग चलता ही रहता है सहूलियत और आवश्यक्ता के अनुसार लेकिन तब भी नहीं सोचा गया था कोरोना का टाइम आया तब भी यह चीज नहीं सोची गई अब यह वापस किसान बिल है किसान बिल में किसानों की जो परिस् लगा हुआ है और वो उस जमाबले में लगे हुए हैं कि किसी तरीके सा सरकार उनकी बात को सुने कितने ही दौर की बात चीत हो की है लेकिन सरकार इसे में किसानों की सुनने को तैयार भी नहीं है और वो तैयार इसलिए नहीं है क्योंकि सरकार को लगता है कि हम तो इस पश्ट वहुमत में है अगर हमें किसान बिल वापस लेना पड़ गया तो हमारी तो बेज़ती हो जाएगी हमारी तो नाक नीची हो जाएगी सवाल इस बात का नहीं है कि आपकी बेज़िती हो जाएगी आपकी नक नीची हो जाएगी आपको सरकार के इस पद पे या सरकार बनाने का अधिकार इसी जनता ने दिया है इसी जनता की वोट की ताकत की वज़े से आज आप साड़े तीन सो से जादा सीटे अपने NDA गडबंदे की ले करके सरकार को चला रहे हैं और अब ताना शाही कर रहे हैं जो कि आपको नहीं करना चाहिए था तो इस देश की विभीशिका सबसे बड़ी यह है जैसा मैं सोचता हूँ हो सकता है शायद मेरे इविचार गलत हो लेकिन यह सत्य है कि हमारे देश में राइट टू रिकॉल कि पर्मीशन नहीं है कि अगर कोई सरकार हमारे वोट की ताकत से क्लियर मैजोर्टी लेकर कि अपनी सरकार बना ले और उसके बाद अगर वो सही काम न करे उचितने रिलाएं न ले तो हम उस सरकार को अपने वोट की ताकत से ही वापस गिरा दें और इस देश को वापस एक मौका दें कि वो सही व्यक्ति को सही व्यक्तियों की सरकार को सही विचारों की सरकार को और खासकर जो सरकार देश के नौजवान देश के किसान देश के गरीब देश के कामगारों और देश की उन्नती के लिए काम करें हम उसको अपनी सरकार बनाएंगे या उसको हम अपनी सरकार बनने देने का मौका देंगे लेकिन यहां पर इस्थिती दूसरी है यहां पर इस्थिती यह है कि हम एक बार बन गए साफ, clear majority आ गई हमारी अब हम पांच साल तक जो मर्जी आएगा वो करेंगे किसी की नहीं सुनेंगे, किसी की नहीं मानेंगे ये जो इस्थिती है ये सबसे दर्दनाक और खराब इस्थिती है और मेरा मानना ये है कि सरकार को खुद पहल करके अरे हमें तो याद रखना चाहिए अपने पुराने प्रधान मंत्रियों को जिसमें मैं आज की परिस्थिती में लाल बहादु शास्त्री जैसे व्यक्ती जो की एक किसान परिवार के से आते थे उन्होंने जै जवान और जै किसान का नारा दिया था तो जै जवान और जै किसान का नारा बस यो ही नहीं दे दिया गया था कि बस यह बैठे दे रात में सपना आया और जैजवान जैकिसान का नारा दे दिया बलकि उस नारे को बनाने में गूण विचार विमर्श हुए थे महत्पून विचारों का आदान प्रदान हुआ था परिस्थितियों का आकलन हुआ था तब जा करके वो एक नारा निकला था जय जवान जय किसान क्योंकि किसान इस देश के हर व्यक्ति का अन्न दाता है जवान इस देश के हर व्यक्ति के लिए रक्षा रक्षा चक्र है जिसकी सुरक्षा में हम बहुत निश्चिंद होकर करें अपने जीवन दों गुजारते हैं तो इसलिए जै जवान और जै किसान का नारा कोई योई रातो रात नहीं बन गया था तो मेरा आज की जो सरकार है उससे निवीदन है करपा करके अपनी हट धर्मिता को खतम करें और किसानों के बारों में, जवानों के बारे में, देश के मध्यम वर्गी परिवारों के बारे में और देश के विकास के बारे में करपा करके ध्यान दीजिए ताकि आपका बड़पन भी बना रहे और जिनकी आवश्चक्ताएं और जिनकी जरूरतें हैं उनकी जरूरत और आवश्चक्ताएं भी पूरती रहें वैसे तो देखी एक बात हर विक्ती जानता है कि इनसान की इक्षाओं का अंत नहीं होता लेकिन इस इक्षाओं का अंत नहीं का कारण ये नहीं है कि हम विचार विमर्श करना छोड़ने हम आपस में बात चीत करके कोई इस निशकर्ष में पहुंचें जिससे सबका फाइदा हो सबका साथ हो सबका विश्वास हो और इस पूरे भरोसे के साथ ये देश आगे चले आगे बढ़े एक बार फिर आप सबसे मेरी हाथ जोड़के कर्वद्द प्रात्ना है कि मेरी आवाज अगर सरकार तक पहु थोड़ा सा गौर करें और कोशिश करें कि इस देश के लोगों का भला हो सके लिके देश के लोगों का कल्यान हो सके और सरकार का भी मान सम्मान रहें क्योंकि देखिए हमारे वो देश के प्रदान मंत्री है आदरनी प्रदान मंत्री है मंत्री परशद है तो आदरनी मंत्र परशद है हम उसका सम्मान करते हैं और वो सम्विधान और कानून से पूरे देश को चलाने के लिए उन्होंने शपत लिए और इस चीज की भी शपत लिए है कि इस देश को उन्नती के रास्ते पर आगे ले जाएंगे तो यह अपने करतव्यों का निर्वहन करें देश का बाकी जन मानस 135 करोड की जो जन संक्या है वो अपने अपने साहस और अपनी मेहनत के बल पे देश की तरक्की में देश के विका लिए नीतियां इस प्रकार से बनाएं पॉलिसी इस तरीके से बनाएं कि कम से कम देश का कामगार किसान आम आदमी मध्यम वरगी अपने आपको दबा कुछला महसूस ना करें पस इनी विचारों के साथ मैं आप सब लोगों को एक बार फिर बहुत-बहुत धन्यवाद झाल